हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बेक टु मैं चैनल दीब कंप्पूटर एजुकेशन फ्रेंड्स प्रिविएस क्लास में आपने डिजाइन टैप के बारे में सीखा था और आज की क्लास में मैं आपको लेयाउट टैप के बारे में सिखाऊंगी जिसमें आप पेज सेट अप कर करते हैं word open करेंगे layout tap पे हम जाएंगे and first option is margins set the margin sizes for the entire document or the current section तो आप अपने document में margin set कर सकते हैं इसमें different sizes इसमें कोई भी आप set कर सकते हैं इसमें different options हैं जैसे कि normal margin आप लखना चाहते हैं narrow margin, moderate, wide या mirrored जैसे हम normal margin लखना चाहते हैं अभी यह normal margin है इसमें आप जैसे कि मैं rend command से paragraph लेती हूँ equal rend यह देखिए यह जो writing portion है अभी यहाँ पर शोग रहा है इस margin से और इसका margin आप change करना चाहते हैं जैसे कि narrow margin करना चाहते हैं यह देखिए narrow margin करते ही यह जो text है वो left की तरफ जो है वो shift हो चुका है देखिए और margin इसमें पेज का जो blank है यह margin करता है मैंने कि page का जो blank part है वो आपका margin करता है तो यह जो है वो कम हो चुका है तो इस steps आप कोई भी इसमें change कर सकते है moderate margin में कुछ steps से देखिए नीचे आगया text आपको changes शो हो रहोंगे इसमें and wide margin में यह देखिए wide margin में margin जो आपका blank part है paper का वो and इसमें mirrored यह देखिए mirrored में कुछ steps हो गया and इसके लावा margins में custom margin यान कि आपके according आप margins को custom करना चाहते है तो आप customize कर सकते है custom margins पे हम जाएंगे यह देखिए margins में जैसे कि आप top से कितना चाहते है space एक setup करके हम देखते है इसमें अपने according 1.5 bottom से भी आप 1.5 चाहते है inside to outside to यह देखिए preview उसका आप देख सकते हैं हापर जो भी हम changes कर रहे है वो यहाँ पर preview में हमारा show हो रहा है यह देखिए 0.2 इस step से मैंने कुछ settings करी है इसमे mirror margins and हम इसको ok करा देंगे यह whole document में apply होगा यह देखिए यह text जो है वो हमारी setting जो हमने custom margin अभी set किये थे उसके according हो चुका है text और margin हमारा जो है वो यह यान कि blank paper का margin increase हो चुका है तो इस step से आप कोई भी margin में paper में set कर सकते है normal margin इसमें कर दीजिए यह देखिए यह यह सी हो जाएगा जैसे था इसमे next option है orientation आप अपने paper का orientation change करना चाहते हैं यानि कि जैसे अब यह paper आपको portrait में show हो रहा है इसमें दो option है orientation में portrait and landscape यह portrait आप इसको landscape में करना चाहते है यानि कि थोड़ा आप paper का size बढ़ाना जाते है इसमें आपनी यह देखिए यह देखिए यह देखिए आपका यह document है वो landscape में हो गया है यह देखिए इसकी height है वो paper की कम होजाती है और जा आपकी width है नहीं कि चुड़ा ही है वो paper की बढ़ जाती है इसमें फिर से आप इसको portrait में देखना चाहते हैं तो आप portrait में यह देखिए nä अब इसका जो लेंथ है वो पेपर की बढ़ चुकी है next option is size choose a paper size for your document आप अपने document के लिए कोई भी paper लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं इसमे size option में different type के options है जैसे कि first है letter आप letter type में से देखना चाहते हैं जैसे कि 8.5 inches into 11 inches में तो आप letter में से देख सकते हैं या फिर आप tabloid में देखना चाहते हैं यह देखिए यह tabloid में हो गया क्योंकि इससे tabloid में इसकी width बढ़ चुकी है and next is legal इसमें different type के option आप कोई भी paper इसमें select कर सकते हैं legal यह देखिए and statement यह देखिए statement में कुछ steps हो गया executive paper आप चाहते हैं a4 size जो की बहुत common है हम projects वगार में या कोई भी आप अपना office का work या कोई भी work करते हैं इसमें a4 size का paper जो आप use करते हैं तो आप इसमें से select कर सकते हैं इसी तरह से a5, b4, b5 तो आप कोई भी paper sizes में select कर सकते हैं और more paper sizes में अब अपने according कोई paper set करना चाहते हैं तो आप उसकी width और height बदा के इसमें set कर सकते हैं और से okay करा सकते हैं यह cancel कर देंगे हम और इसको हम a4 रहने देंगे और page setup में next option है columns split your text into two or more columns अब अपने text को columns में कर divide करना चाहते हैं तो इसके थूँ आप कर सकते हैं you can also choose the width and spacing of your columns और use one of the present formats तो आप अपने जो document है उसमें column की width और spacing को अपने according चूज कर सकते हैं कि friends basically newspaper में जैसे आप देखते हैं या किसी books के text में देखते हैं तो उसमें use होते हैं जैसमें अपने newspaper में देखा होगा कि एक column में text के end होने पर वो दूसरे column में अपना अप start हो जाता है तो इस newspaper वगारा में या books वगारा में use होते है इस tag का criteria तो अभी हम columns में जैसे इसको divide करना चाहते हैं तो इस text के लिए अभी one column में शोग रहा है यानि कि default जो होता है वो one column लेता है तो पूरे text आपको दिखाई दे रहा है अगि मैं इसको select करके इस ने two columns में देखिए ये कुछ mark बना रहा है उपर तो इसने इसको two columns में divide कर दिया तो इसके लिए में कुछ और text ले लेती हूँ ये देखे ये अपना जो है text वो second column में shift हो चुका है देखे जैसे newspapers में होता है ठीक वे ऐसा ही ये देखे और इस step से आप इसको three column में divide करना चाहते हैं तो इस three column में भी divide हो जाएगा ये देखे ये text जो है वो two columns से three columns में आप shift हो चुका है इस step से आप कर सकते हैं अब इसको left side में shift करना चाहते हैं ये देखे ये left side में अब शो हो रहा है right side में आप देखना चाहते हैं तो ये देखे right side में shift हो गया है and left में इसको करना चाहते हैं तो ये left में shift हो जाएगा इस step कोई भी column का dividation इसमें कर सकते हैं one column, two column, three column और more columns में आप जाके आप इसमें अपने according अपने column की width और spacing को जो है वो set कर सकते हैं उसे okay करा सकते हैं जैसे कि मैं यहापे एक आपको करके दिखाते हूं पहले से हम normal one column में कर देते हैं जैसे पहले था यह यह देखे one column में हो चुका है अब हम इसमें more columns में जाएंगे and जैसे कि number of columns हमें चाहिए three for example और column की width और spacing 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 अगर हम decide करेंगे तो width by default वो अपने आप calculate होती है हम spacing थोड़ी जैसे कि increase करतेते हैं देखें preview में आपको show हो रहा है जैसे कि मैंने 1.1 inches लेजी तो इसने अपने width वो show हो रही है and इसको equal column width हम ऐसी रहने देंगे hole document पे apply करना है तो hole पे रहने देंगे और इसके बीच में अगर आप line और देखना चाहते हैं तो line between पे आप tick करेंगे जैसे कि preview में आपको show हो रही है lines show होंगी इसके बीच में और इसे आप ok करा देंगे यह देखिए यह जो columns से आपके 3 में divides हो गए तो ok friends आज की class में सिर्फ इतना ही next class में हम layout tab में page setup का remaining part continue करेंगे तो आपको यह video पसंद आया तो please like share and comment this video and subscribe to my channel जिससे आप मेरी updated videos को देख सकेंगे नहीच सकेंगे झाल दीश भूइ झाल